Hello friends, welcome to suma's kitchen. आज आपके लिए मैंने गोभी परोठा लेके आई हूँ। आप भी एक बार मेरे जैसे बना के देखिए, आपको बहुत पसंद आएगा। गोभी परोठा बनाने में इतना इजी है और उतना टेस्टी भी है। बच्चे तो खूब पसंद से खाते हैं। ग्रीन चटनी के साथ परोठा सर्व कर लीजिए। दो परोठा ज़्यादा खाते हैं, इतना टेस्टी रहता है। चलिए जल्दी से जल्दी देखते हैं गोभी परोठा कैसे बनाना है। आधा किलो गोभी को छोटा छोटा पीसेस कट करके रख दीजिए। एक बाउल में गोभी डाल के उसमें एक टेबलस्पून नमक डाल के गर्म पानी डाल के आधा घंटा रख दीजिए। जब भी गोभी बनाते वक्त गोभी को गर्म पानी से अच्छे से धो के रखना है। आधा घंटा के बाद पानी से निकाल के एक प्लेट में सुखा दीजिए। अब इस गोभी को कद्दूकस करना है। देखिए इसी तरह कद्दूकस करके रखना है। आपके पास इस तरह अवेलेबल नहीं तो आप इसी तरह मिक्सी में बाउल में भी डाल के पीस सकते हैं। मिक्सी में डाल के एक दो राउंड चलाने से इसी तरह होता है। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम हो तो आप कद्दूकस कर सकते हैं। आप देख सकते हैं चॉप किया और मिक्सी में पीसा हुआ दोनों का डिफरेंस। इसी तरह कद्दूकस करके रख लीजिए। कढ़ाई में दो टेबलस्पून तेल गर्म होने के बाद उसमें एक टेबलस्पून जीरा डाल के फ्राई कर लीजिए। जीरा फ्राई होने के बाद इसमें एक प्याज और पांच मिर्ची को छोटा छोटा पीसेस कट करके इसमें डाल के भून लीजिए। प्याज मिर्ची को अच्छे से कलर आने तक फ्राई कर लीजिए। प्याज मिर्ची अच्छे से फ्राई हो गया। अब इसमें कद्दूकस किया गोभी डाल के मिक्स कर लीजिए। एक बार मिक्स करने के बाद इसमें हाफ टेबल स्पून हल्दी, हाफ टेबल स्पून नमक और हाफ टेबल स्पून चाट मसाला डाल के मिक्स कर लीजिए। गोभी के अंदर पानी बिल्कुल नहीं रहना चाहिए, तब तक इसको फ्राई करते रहना है। देखिए अब इसमें पूरा पानी ख़त्म हो गया, गोभी एकदम ड्राई हो गया। इसी तरह फ्राई करके रखना है। स्टफिंग तो रेडी हो गया। अब स्टव बंद करके इसको ठंडा होने दीजिए। बाउल में आधा किलो आटा लीजिए, उसमें हाफ टेबल स्पून नमक डाल के मिक्स कर लीजिए। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आटा की तरह गूंद लीजिए। ज़्यादा टाइट या ज़्यादा गीला नहीं करना है। देखिए इसी तरह आटा को सॉफ्ट गूंदना है। आटा गूंदने के बाद अब इसमें एक टेबलस्पून तेल डाल के फिर से एक बार मिक्स कर लीजिए। इसी तरह गूंदने के बाद ढक्कन बंद करके आधा घंटा के लिए रख दीजिए। चलिए देखते हैं आधा घंटे के बाद। देखिए आटा इतना सॉफ्ट होना चाहिए। अब इसको छोटा छोटा बॉल्स बना के रख दीजिए। स्टफिंग रेडी, आटा रेडी। चलिए अब परोठा बनाते हैं। एक एक बॉल लीजिए, उसमें थोड़ा सूखा आटा डाल के इसी तरह गोल गोल बनाइए। जैसे कचौड़ी के अंदर स्टफिंग करते हैं वैसे इसको भी स्टफिंग करके बनाना है। अब इसके अंदर डेढ़ चम्मच गोभी का बैटर रख के प्रेस कर लीजिए। देखिए इसी तरह फिर आटा से कवर करना है।
इसी तरह गोल गोल बनाने के बाद फिर परोठा जैसा बेल लीजिए। इसके ऊपर फिर सूखा आटा डाल के फिर बेल लीजिए। ज़्यादा पतला नहीं, ज़्यादा मोटा नहीं, मीडियम साइज़ इसको बेल के रख लीजिए। परोठा तो बनाया, अब इसको गरम तवा पे डाल के सेक लीजिए। दोनों तरफ तेल डाल के परोठा बनाइए। अगर आपको घी पसंद हो घी भी डाल सकते हैं। देखिए इसी तरह दोनों तरफ तेल लगा के पलटते गोल्डन कलर आने तक रोटी बनाइए। देखिए इसी तरह कलर आना है। गोभी परोठा तैयार हो गया। अब इसको निकाल के एक प्लेट में रख दीजिए। इसी तरह सब परोठा बना के रख दीजिए और गरम-गरम परोठा परोस लीजिए। इस ठंडियों में गरम-गरम परोठा खाने में बहुत अच्छा लगता है। आप भी इसी तरह ज़रूर बना के देखिए, आपको बहुत पसंद आएगा। और गरम-गरम परोठा और चटनी के साथ परोस लीजिए, बहुत पसंद से खाते हैं। आपको मेरा रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिए और आपका दोस्त को भी पक्का शेयर कर लीजिए। और टेस्टी इजी रेसिपीज़ देखने के लिए जल्दी से जल्दी मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप भी इस परोठा को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में बताइए और बेल बटन क्लिक करना मत भूलिए, उससे मैं जब वीडियो अपलोड करती हूँ आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। धन्यवाद।